या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्री अर्थात नौरातें इनौरातों और दस दिनों के दौरान देवी के अलग-अलग नौरूपों की पूजा की जाती है नौरात्र में आठमे दिन यानि अश्टमी थी महागौरी शक्ति की पूजा को समर्पित है नाम से ही प्रकट है के इनका रूप पूर्णता गौरवर्ण है इनकी उपमा शंक, चंद्र और कुंद के फूल से दी गई है शुपुराण के अनुसार महागौरी को आठ साल की उम्र में ही अपने पूरव जन की घटनाओं का आभास हो गया था इसलिए उन्होंने आठ साल की उम्र से ही भगवान शिव को पति रूप में पाने के लिए तपस्या शुरू कर दी थी इसलिए अश्टमी के दिन महागौरी का पूजन करने का विधान है इस दिन मा की पूजा में दुरगा सब्शती के मध्यम चरित्र का पाठ करना विशेश भलदाई होता है महागौरी के सभी आभूशन और वस्त्र श्वेत हैं इसलिए उन्हें श्वेतांबर धरा कहा गया है चार भुजाएं हैं और वाहन वर्शब है इसलिए वर्शार रूठा भी कहा गया है उनको माता महागौरी की पूरी मुद्रा बहुत शान्थ है पति रूप में श्व को प्राप्त करने के लिए महागौरी ने कठोर तपस्या की थी इसी वज़ा से उनका शरीर काला पढ़ गया था लेकिन तपस्या से प्रसंद होकर भगवान श्व ने उनके शरीर को गंगा के मा महागौरी को शुवा भी कहा जाता है इनके एक हाथ में दुर्गा शक्ति का प्रतीक त्रशूल है तो दूसरे हाथ में भगवान श्व का प्रतीक दम्रु है अपने सांसारिक रूप में महागौरी उज्वल, कौमल, शुएत वर्णी और शुएत वस्त्रधारी और तो तीसरा हाथ वर मुद्रा में है और चौथा हाथ एक ग्रहस्त महिला की शक्ति को दर्शाता है। देवी पार्वती रूप में भगवान शिव को पती रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी। एक बार भगवान भोलेनात्म ने पार्वती जी को देख कर कुछ कहा जिससे उनका मन आहत होता है और पार्वती जी तपस्या में लीन हो जाती है। इस प्रकार वर्षु तक कठोर तपस्या करने पर जब पार्वती जी नहीं आती हैं, तो पार्वती को खोशते हुए भगवान शिव उनके पास पहुशते हैं, वहाँ पहुचकर उन्होंने देखा कि पार्वती जी उनका रंग अत्यंत ओचपूर्ण है, उनकी छटा चांदनी के समान, और कुंद के फूल के समान धवल दिखाई पड़ रही है, उनके वस्त्र आभूशन से प्रसंद होकर देवी उमा को गौरवन का वो वर्दान देते हैं, महागवरी रूप में देवी करुणा मई, स्नेह मई, शांत और म्रदल देखती हैं, महागवरी से सम्मंदित एक अन् तपस्या कर रही थी, देवी को देखकर सिंग की भूख बढ़ गई, परन्त वो देवी के तपस्या से उठने का इंतजार करते हुए वहीं बैठ गया, इस इंतजार में वो काफी कमजोर हो गया, देवी जब तपसे उठी तो सिंग की दशा देखकर उन्हें उस पर बहुत दया आई, और मा उसे अपनी सवारी बना लेती हैं, क्योंकि एक प्रकार से उसने भी तपस्या की थी, इसलिए देवी गौरी का वहन बैल और सिंग दोनों ही हैं, महा गौरी अमोग फल दाएनी हैं, इनकी पूजा से भक्तों के तमाम कलुश धूल जाते हैं, पूर्व पाप भी नश्ठ हो जाते हैं, महा गौरी का पूजन, अर्चन, उपासना, आराधना कल्यानकारी है, इनकी क्रपा से अलोकिक सिध्धियां भी प्राप्त होती हैं, अब हम आपको बता रहे हैं माता आदेशक्त की सहायक शक्तियों के बारे में, ये शक्तियां हैं 64 योगनि जिनकी मदद से माता आदेशक्ति इस संसार का राजका चलाती हैं, और शष्ट के अंतकाल में ये मातर का शक्तियां वापस मा आदेशक्ति में पुना विलीन हो जाती हैं, और सिर्फ मा आदेशक्ति ही बचती हैं, फिर से पुनर निर्मान के लिए 64 योगनियां समय समय पर माता दुर्गा के सहायक शक्तियों के रूप में काम करती है और दूसरे दिश्चकूर से देखा जाए तो ये मात्रिका शक्तियां तंत्र भाव और शक्तियों से परिपूरित है और मुक्यताह तंत्र ज्यानियूं के लिए प्रमुख आकर्शन का केंद्र हैं। दरसल ये सभी आदिशक्ती मा काली का उतार हैं। घोर नामक दैत के साथ युद्ध करते हुए माता ने ये उतार लिये थे। ये भी माना जाता है कि ये सभी माता पार्वती की सकियां हैं। इन 64 देवियों में से 10 महाविद्याईं हैं और सिद्ध विद्याओं की भी गड़ना की जाती है। ये सभी आद्या शक्ती काली के ही भिन्भिन आवतारी अंश हैं। ये भी कहा जाता है कि समस्त योगनियों का संबंद मुक्यदाह काली कुल से है और ये सभी तंत्र और योग विद्या से घनिष्ट संबंध रखती हैं समस्त योगनिया अलोकिक शक्तियों से संपन हैं प्रमक रूप से आठ योगनिया हैं जिनके नाम इस्ट्रकार हैं सुर सुन्दरी योगिनी, मनोहरा योगिनी, कनक्वती योगिनी, कामेश्वरी योगिनी, रति सुन्दरी योगिनी, पद्मिनी योगिनी, नतिनी योगिनी और मधुमती योगिनी 64 योगनियों की बात करें तो उनके नाम इस प्रकार हैं जौला कामिनी, घटवार, कराकाली, सरस्वती, बिरूपा, कौवेरी, भलुका, नार सिंगी, बिरजा, पिक्तान्ना, महालक्ष्मी, कौमारी, महामाया, रति, करकरी, सरपर्ष्या, यक्षणी, विनाहिकी, विंध्यवासिनी, वीर कुमारी, माहेश्वरी, अंबिका, कामिनी, घटाबरी, स्तुधी, काली, उमा, नाराइनी, समुद्र, ब्रह्मिनी, जाला मुखी, आग्रेई, अदिति, चंद्रकांती, वायवेगा, चामुंडा, मूरती, गंगा, धुमावती, गांधार, सर्वमंगला, अजिता, सूर्यपुत्री, वायवीना, अघोर, और भद्रकाली, किसी भी प्रकार की मनुकामना को पूर्ण करने के लिए, इनकी साधना की जाती है, ये विधान शीघर भलदायक है, 64 योगनियों के भारत में चार प्रमुक मंदिर हैं, दो ओलीशा में और दो मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में एक मुरैना जिले के थाना अरिठावरा काला में, ग्राम मितावली में है, इसे एकंतेश्वर महादेव मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, इसके अलावा एक दूसरा मंदिर खजुराहों में इस्तित है, आज हमने देवी मा के अश्टम सरूप, माता महागौरी और चोसठ योगनियों के बारे में चर्चा की, अगली कड़ी में हम बात करेंगे, नव दूरगा के नवम सरूप, मा सिद्धिदात्री की, और बताएंगे क्यों होती है, नो दिनों तक दूरगा पूचा, यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपसे अनुरूद है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें, धन्यवाद, देवी मा की किरपा आप पर सदयों बनी रहे, जै मा दूरगे